तो आप एक YouTube channel create नहीं कर पाएंगे। अगर आपके पास कोई जीमेल आईडी पहले से है तो कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो सबसे पहले हम जीमेल आईडी बनाना सीखेंगे। तो चलिए जीमेल आईडी कैसे बनाते हैं वो जानते हैं। जीमेल आईडी बनाने के लिए सबसे पहले आपको जीमेल एप्लीकेशन को open करना होगा। तो इस तरह का आपको जीमेल का एप्लीकेशन मोबाइल में लोगो दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। जीमेल आईडी बनाने के लिए आपको यहाँ पर एक कॉर्नर पर लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में दिख रहा होगा ऐड अनदर अकाउंट। अगर पहले से कोई जीमेल आईडी होगा तो यहाँ ऐड अनदर अकाउंट दिखाएगा, अगर कोई भी नहीं बना होगा तो ऐड अकाउंट। आपको ऐड अकाउंट या ऐड अनदर अकाउंट दोनों में से कोई भी ऑप्शन दिखे तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे गूगल पर क्लिक कर देना ऊपर वाला में। गूगल पर क्लिक करने के बाद थोड़ा सा लोड लगा, इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आपका इस तरह का इंटरफेस खुलकर आएगा। आपको जीमेल आईडी बनाने के लिए यहाँ पे create अकाउंट पर क्लिक करना है। create अकाउंट पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखेगा, for myself to manage my business. तो आपको यहाँ पर सबसे पहला वाला ऑप्शन चूज करना है फॉर my self. Choose करने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम मांग रहा है, तो चलिए हम अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम टाइप कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको हम बता दें कि लास्ट नेम देना जरूरी नहीं है, ये ऑप्शनल है। अगर आपको देने का मन है दे सकते हैं, नहीं देने का मन है नहीं दे सकते हैं। यहाँ पे अपना नाम लिखने के बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपका इस तरह का एक इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पे लिखा हुआ basic information, enter your birthday and gender, यानी डेट ऑफ बर्थ मांग रहा है, जन्म तिथि आपका, और आप जेंडर मांग रहा है कौन सा जेंडर है। तो चलिए हम यहाँ फिलअप कर लेते हैं। फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको बोल रहा है कि आप कैसा जीमेल आईडी रखना चाह रहे हैं। तो चलिए हम यहाँ पर अच्छा से एक जीमेल आईडी नेम रख लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर बता दें, जो भी आप नाम रखें यहाँ पर स्पेस नहीं देना, बिना स्पेस का नाम रखना। अगर स्पेस देंगे तो आपका जीमेल आईडी नहीं बनेगा। तो चलिए हम यहाँ पे फिलअप कर चुके हैं। फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना। जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक किए तो देख रहे हैं आप ऐसा ऑप्शन आपको दिख रहा होगा रेड कलर में। इसका मतलब ये है कि इस नाम से पहले कोई जीमेल आईडी बना चुका है। तो अब हमको कुछ इसमें दूसरा ऐड करना होगा, तभी मेरा जीमेल आईडी बनेगा। तो चलिए हम कुछ इसमें ऐड कर लेते हैं। तो चलिए हम इसमें कुछ दूसरा ऐड कर लिए हैं। ऐड करने के बाद हम यहाँ पर आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। तो चलिए अब हमारा ले लिया। अब यहाँ पर आपको एक अच्छा सा पासवर्ड रखना है ताकि आपका कोई भी जीमेल आईडी खोल ना पाए। तो आपको पासवर्ड कैसे बनाना है, कुछ लेटर्स देना है, कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स देना है, कुछ नंबर्स देना है। आपको तीनों चीज़ मिक्स करके एक पासवर्ड बनाना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर पासवर्ड टाइप कर लेते हैं। पासवर्ड टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। पासवर्ड डालने के बाद आपका इस तरह का एक इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर मांग रहा है, मोबाइल नंबर जोड़ने के लिए बोल रहा है। तो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे अपना फिलअप कर देना। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपके मोबाइल में एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को अपने आप वो फिलअप कर लेगा, ले लेगा। मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन होने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे दो तीन स्टेप है, उसको कर लीजिए, उसके बाद आपका जीमेल आईडी बन जाएगा। तो चलिए हम कर लेते हैं। यहाँ पे आपको yes I am in in दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख लीजिए digital Masoom one four three at the rate Gmail dot com आपका जीमेल आईडी बन चुका है। तो यहाँ तक करने के बाद आपको फिर से नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पे और एक ऑप्शन आएगा I agree, इस पर क्लिक कर देना I agree पर।
जैसे ही I agree पर आप क्लिक करेंगे आपका एक जीमेल आईडी बन चुका है। तो जीमेल आईडी जो पहले से लॉगिन है, जो अभी बनाए हैं उसको लॉगिन करना है। तो यहाँ पे आपको कॉर्नर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो सा भी जीमेल आईडी अभी बना है उस पर क्लिक करना है, आपको वो जीमेल आईडी लॉगिन हो जाएगा। तो अब आपको बैक चले जाना है। तो अब आपको YouTube एप्लीकेशन को open करना है। तो चलिए open कर लेते हैं। YouTube एप्लीकेशन को open करने के बाद आपको यहाँ पे कॉर्नर पर एक लोगो दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना। जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर एक दिखेगा मैनेज योर गूगल अकाउंट, उसके ऊपर में नाम दिख रहा होगा, उस नाम पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जो भी जीमेल आईडी नया बना है उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है जी YouTube Channel create करने के लिए। तो चलिए हम अपना जीमेल आईडी जो बना है अभी उसको हम चूज़ कर लेते हैं। अपना जीमेल आईडी को चूज़ कर लेंगे। चूज़ करने के बाद आपका फिर इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो अब आपको YouTube Channel create करने के लिए फिर से उसी लोगो पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर फर्स्ट में दिख रहा होगा your channel, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्रोफाइल पिक्चर और नेम दिख रहा होगा लिखने के लिए YouTube Channel नेम। तो यहाँ पर प्रोफाइल पिक्चर हम अभी नहीं लगाएंगे, आपको बताएंगे आगे प्रोसेस में कि कहाँ से लगाना है। अभी यहाँ पर फिलहाल YouTube Channel नेम हम रख लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर अपना YouTube Channel जो भी नेम रखना चाहते हैं यूनिक रखिएगा ताकि सर्च में जल्द से जल्द ऊपर आ जाए। तो चलिए हम अपना YouTube Channel नेम यहाँ पर फिलअप करते हैं। YouTube Channel name fill up करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा होगा सेव, सेव पर क्लिक करना। सेव पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे create Chanel का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। जैसे आप create Chanel पर क्लिक करेंगे आपका एक इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, मतलब आपका चैनल create हो चुका है। तो create होने के बाद आपको यहाँ पर एक पेंसिल का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर फिर से दिख रहा होगा प्रोफाइल पिक्चर और पीछे का चैनल बैनर लगाने के लिए और यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिखने के लिए। और यहाँ पर आपको प्राइवेसी दिख रहा होगा, इसमें दो ऑप्शन दिख रहा होगा, keep all my subscription private, keep all my saved playlist private. इसको आपको छेड़खानी नहीं करना, ये जैसे है उसको वैसे ही रहने देना है। यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन जो है इसको क्या कहते हैं, इसको कैसे लिखना है। डिस्क्रिप्शन मतलब हुआ कि आप अपने किस टॉपिक पर आपका YouTube Channel, किस टॉपिक पर आप वीडियोज़ बनाते हैं, आप अपने ऑडियंस को डिस्क्रिप्शन में लिख के बता सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपको अभी कुछ भी नहीं लिखना, फिर से थोड़ा बैक जाते हैं। बैक आने के बाद आपका यहाँ पे काम हो चुका है। यहाँ पे आप अबाउट में आके देख लेते हैं आपका चैनल create हुआ कब हुआ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ज्वाइंट अगस्त फाइव अगस्त 2022 को आपका चैनल create हुआ है। अब फिर होम पे आते हैं। होम पे आने के बाद आपका यहाँ का चैनल create का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका। अब आपको सेटिंग्स क्या-क्या करना है तो चलिए सेटिंग्स के बारे में जान लेते हैं। सेटिंग्स के बारे में जानने के लिए आपको फिर से पूरा बैक जाना। बैक जाने के बाद अब आपको क्रोम ब्राउजर को open कर लेना है। तो चलिए हम अपना क्रोम ब्राउजर को open कर लेते हैं। क्रोम ब्राउजर open करने के बाद आपको यहाँ सर्च बार में टाइप करना है YouTube डॉट कॉम। तो चलिए हम टाइप करते हैं। YouTube डॉट कॉम टाइप करने के बाद आपको सर्च कर लेना। तो चलिए हम सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद आपका एक ऐसा इंटरफेस आपको खुलकर नजर आएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको डेस्कटॉप साइड में इनेबल कर लेना है। तो चलिए हम डेस्कटॉप साइड में इनेबल कर लेते हैं। डेस्कटॉप साइड में इनेबल करने पर आपको यहाँ पर थ्री डॉट का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे में दिख रहा होगा डेस्कटॉप साइड, इस बॉक्स में आपको चेक मार्क लगा देना है। तो चलिए हम डेस्कटॉप साइड पर क्लिक कर लेते हैं।
जैसे आप उसमें चेक मार्क लगाएंगे आपका इस तरह का डेस्कटॉप साइड में खुलकर ऑप्शन आ जाएगा। आपका जो जीमेल आईडी है, जिस जीमेल आईडी से आप YouTube Channel create किए हैं, आपको यहाँ पे एक कॉर्नर में लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना है। आप जिस भी जीमेल आईडी से YouTube Channel create किए हैं उसको आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर थर्ड ऑप्शन में स्विच अकाउंट का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। स्विच अकाउंट में जैसे क्लिक करेंगे आपके यहाँ पे जितना भी ईमेल आईडी रहेगा सारा जीमेल आईडी आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो चलिए जिस जीमेल आईडी से अपना YouTube Channel create किए उस जीमेल आईडी को सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद सेलेक्ट करने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। इस तरह का जैसे ही आपका इंटरफेस खुलकर आ जाएगा, यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस खुलकर आने के बाद आपको यहाँ पर लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है स्टूडियो YouTube डॉट कॉम। तो चलिए हम टाइप कर लेते हैं studio YouTube dot com. Studio dot YouTube dot com search type करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है। तो चलिए हम सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस खुलकर आएगा। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कंटिन्यू, कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आप अपना चैनल पर आ चुके हैं, चैनल के डैशबोर्ड पे आ चुके हैं। आप, आपको सेटिंग में क्या करना है वो आपको हम बता देते हैं। YouTube डैशबोर्ड में आने के बाद सबसे पहले आपको कस्टमाइजेशन वाला ऑप्शन में जाना पड़ेगा। तो मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ कस्टमाइजेशन वाला ऑप्शन किधर है। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा एक कस्टमाइजेशन वाला ऑप्शन, तो आपको इसमें क्लिक करना है। क्लिक जैसे ही आप करेंगे आपका इस तरह का एक इंटरफेस खुल के आएगा। पहला वाला यहाँ पे आपको दिख रहा होगा लेआउट। लेआउट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, करेंगे या नहीं करेंगे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरा वाला उसके लेआउट के बगल में आ जाता है, मैं जूम करके दिखा देता हूँ ब्रांडिंग। ब्रांडिंग पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही ब्रांडिंग पे आप क्लिक करेंगे आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको दो चीज़ दिख रहा है, प्रोफाइल पिक्चर लगाने के लिए और चैनल बैनर लगाने के लिए। वहाँ पर जो हम तभी बताए थे कि प्रोफाइल पिक्चर नहीं लगाना, प्रोफाइल पिक्चर कहाँ लगाना, तो प्रोफाइल पिक्चर अब आपको यहीं से लगाना है। यहाँ पर आपको प्रोफाइल पिक्चर के बगल में अपलोड का ऑप्शन दिख रहा है और चैनल बैनर के भी बगल में अपलोड का ऑप्शन दिख रहा है। यहीं से आपको प्रोफाइल पिक्चर और चैनल बैनर लगाना। तो चलिए हम प्रोफाइल पिक्चर पहले लगाते हैं अपलोड पर क्लिक करके। तो चलिए मैंने प्रोफाइल पिक्चर सेलेक्ट कर लिया। आपका गैलरी में जिस भी फाइल में लोगो रखा हुआ रहेगा आपका प्रोफाइल पिक्चर, वहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने तो चलिए मेरा फिट बैठ रहा है तो मुझे छोटा बड़ा इसमें आप कर सकते हैं आराम से। तो मेरा फिट बैठ रहा है तो मैं छोटा बड़ा नहीं करूँगा। प्रोफाइल पिक्चर लेने के बाद यहाँ पे आपको नीचे में दिख रहा होगा एक डन का ऑप्शन, तो आपको डन पर क्लिक कर देना है। तो चलिए डन पर हम क्लिक करते हैं। डन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ देखने में, देखने के लिए मिल रहा होगा कि ये लोगो लग चुका है। जैसे ही आपका लोगो लग गया तो आपका इस तरह का दिखेगा। अब आपको बोला चैनल बैनर लगाने, तो उसी तरह जिस तरह आप प्रोफाइल पिक्चर लगाए अपलोड पे क्लिक करके, उसी तरह आपको अपलोड पर क्लिक करना और चैनल बैनर लगाना। तो चलिए हम अपना चैनल बैनर चूज़ कर लेते हैं अपलोड पर क्लिक करके। तो चलिए मेरा चैनल बैनर भी आ गया है यहाँ पर, ये भी फिट बैठ रहा है, इसमें भी मुझे छोटा बड़ा नहीं करना है। तो चलिए फिर से यहाँ पर हम डन करते हैं। तो चलिए मेरा डन का ऑप्शन आ गया। तो अब मेरा चैनल बैनर और प्रोफाइल पिक्चर दोनों ही लग गया है। ब्रांडिंग का काम खत्म हो। अब उसके बगल में तीसरा वाला ऑप्शन दिख रहा होगा बेसिक इन्फो, तो आपको इस पर क्लिक करना है। बेसिक इन्फो पे जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपका यहाँ पर डिस्क्रिप्शन आ रहा है। डिस्क्रिप्शन में अपने जिस टॉपिक पर आपका चैनल है, जिस टॉपिक पर आप वीडियोस बनाना चाहते हैं उसके बारे में थोड़ा बहुत आप लिख दीजिए। तो मेरा फिलहाल टेक्निकल चैनल है तो मैं टेक्निकल वीडियोस लिख देता हूँ, वीडियो। फिलहाल मैं अभी इतना लिख रहा हूँ, आप अच्छे से इसको सजा के लिख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं चैनल यूआरएल, आपका चैनल का यूआरएल दिखेगा और लिंक, सोशल मीडिया का लिंक यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, कुछ भी। और यहाँ पर नीचे में दिख रहा होगा ईमेल, यहाँ अपना ईमेल एड्रेस कुछ दे सकते हैं बिजनेस इंक्वायरीज के लिए। तो यहाँ से आपका बेसिक इन्फो का काम खत्म हुआ। अब आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए, जूम करते हुए, नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। यहाँ पर आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा एक, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपका इस तरह का एक इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है पहला जनरल, जनरल को जनरल रहने देना, कुछ भी नहीं करना। सेकंड वाला ऑप्शन में आपको यहाँ पर दिख रहा होगा चैनल, चैनल पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप चैनल पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे कुछ ऑप्शन खुल के आएगा। पहला है बेसिक इन्फो, इसके नीचे में आपको दिख रहा है कंट्री ऑफ रेसिडेंस, आप किस कंट्री से हैं उस कंट्री को सेलेक्ट कीजिए। तो मेरा इंडिया कंट्री है तो हम इंडिया पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए मेरा इंडिया कंट्री सेलेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पे नीचे वाला मांग रहा है कीवर्ड्स। कीवर्ड्स का मतलब होता है कि आप अपने चैनल का नाम दीजिए और अपने चैनल के नाम से रिलेटेड कुछ वर्ड दीजिए ताकि कोई भी सर्च करे तो आपका सर्चिंग रिजल्ट में जल्दी आए। तो चलिए मेरा नाम जो है चैनल का डिजिटल मासूम, पहले वही मैं दे देता हूँ। तो चलिए मैंने अपना एक कीवर्ड दे दिया है डिजिटल मासूम। कीवर्ड देने के बाद आपको यहाँ पे नीचे पे एक एरो का निशान मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है तो आपका एक कीवर्ड बन जाएगा। तो कीवर्ड मैंने अभी एक ही दिया, बाद में मैं दे दूंगा। आप भी अपने चैनल से रिलेटेड कितना भी कीवर्ड्स लगा सकते हैं। कीवर्ड का काम होने के बाद अब आपको एडवांस सेटिंग में क्लिक करना है। तो चलिए हम एडवांस सेटिंग में क्लिक करते हैं। जैसे ही एडवांस सेटिंग में क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे तीन ऑप्शन आ जाएगा। Do you want to set your channel as made for kids, इसका मतलब मैं सिंपल तरीका में बता देता हूँ। तीनों बॉक्स आ जाएगा। पहला बॉक्स में अगर आप क्लिक करते हैं, चेक मार्क लगाते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि आप बच्चे के लिए कंटेंट बनाते हैं। और दूसरा बॉक्स में अगर क्लिक करते हैं तो इसका मतलब बच्चे के लिए कंटेंट नहीं है, वो बड़े लोगों के लिए कंटेंट है। और तीसरा मतलब कि जब भी आप वीडियोस अपलोड करेंगे उस समय आपको ऑप्शन आ जाएगा बच्चे के लिए कंटेंट बना रहे हैं या नहीं, तो वहाँ पे आपको चेक टेक मार्क करना होगा। तो मैं यहाँ आपको बता देता हूँ, अगर बच्चे के लिए कंटेंट बनाएंगे तो आपका earning YouTube से कम होगी, इसलिए आपको बड़े लोगों के लिए अगर कंटेंट बनाते हैं सेकंड वाला आपको क्लिक करके रखना होगा, no set this channel as not made for kids, मतलब बच्चे के लिए कंटेंट नहीं। अगर बच्चे के लिए आप बनाते हैं तो आपको फर्स्ट वाला चूज़ करना, अगर बच्चे के लिए नहीं है तो सेकंड वाला आपको चूज़ करना है। सेकंड वाला चूज़ करने के बाद अब आपको नीचे की तरफ जाना है स्क्रॉल करते हुए। अब यहाँ पे कुछ खास नहीं है, बस इतना एडवांस सेटिंग में बस इतना ही आपको करना था। उसके बगल में अब आपको दिख रहा होगा फीचर एलिजिबिलिटी, ये बहुत ही ज़रूरी है, इसको नहीं कीजिएगा तो बहुत सारा नुकसान होगा। चलिए हम थोड़ी देर में जान लेते हैं इसमें क्या-क्या नुकसान होगा अगर हम नहीं करेंगे। तो अब आपको फीचर एलिजिबिलिटी में क्लिक करना है। जैसे आप फीचर एलिजिबिलिटी में क्लिक करते हैं, अब आपका यहाँ पे तीन ऑप्शन मेन काम है। पहला है स्टैंडर्ड फीचर्स, दूसरा है इंटरमीडिएट फीचर्स और तीसरा है एडवांस फीचर्स।
स्टैंडर्ड फीचर पहले से इनेबल रहता है। अब आपको दूसरा और तीसरा फीचर इनेबल करना है। दूसरा फीचर अगर इनेबल आप नहीं करते हैं तो आप 15 मिनट से ज़्यादा वीडियोस अपलोड नहीं कर सकते हैं। 15 मिनट से छोटा वीडियोस अपलोड करना पड़ेगा, 15 मिनट से बड़ा वीडियो अपलोड नहीं कर सकते हैं। और दूसरा नुकसान कि इसमें थंबनेल नहीं लगा सकते हैं। कोई भी वीडियोस बनाइएगा तो उसमें थंबनेल लगाना चाहिए, तभी उसी तरह व्यूज़ आते हैं। थंबनेल नहीं लगाइएगा तो व्यूज़ नहीं आएंगे आपके वीडियोज़ पर। तो अगर ये दूसरा वाला वेरीफाई नहीं करते हैं तो आपका दो नुकसान है, पंद्रह मिनट से ज़्यादा वीडियोज़ नहीं अपलोड कर पाएंगे और एक थंबनेल नहीं लगा पाएंगे। तो इस, इसको वेरीफाई करना बहुत ही सिंपल है, फ़ोन नंबर से वेरीफाई करना होता है। तो चलिए हम वेरीफाई इसको कर लेते हैं सेकंड वाला को। तो वेरीफाई करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे दिख रहा हो, पहले आपको यहाँ पे सेकंड वाला पे क्लिक करना है, एलिजिबल वाला। उसके बाद नीचे थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ आएगा वेरीफाई फ़ोन नंबर। तो वेरीफाई फ़ोन नंबर पर क्लिक करना है। तो हम वेरीफाई फ़ोन नंबर पर क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे आपका इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा नया। तो थोड़ा सा लोडिंग लगा, थोड़ा वेट करना है। उसके बाद अब यहाँ पे आपका इस तरह का इंटरफेस आया। यहाँ पे आपको बता रहा है टेक्स्ट मी द वेरिफिकेशन, यहाँ बता रहा है how should we deliver the verification code to you. आपको किस टाइप से आपको ओटीपी चाहिए वेरिफिकेशन करने के लिए, मैसेज के द्वारा चाहिए या कॉल के द्वारा चाहिए। मैसेज के द्वारा चाहिए तो ऊपर वाला में ही टिक रहने देना टेक्स्ट मी में। अगर कॉल से आपको ओटीपी चाहिए तो कॉल मी सेकंड वाला में क्लिक करना है, ठीक है। तो हम मुझे फिलहाल मैसेज के द्वारा ओटीपी चाहिए तो ऊपर वाला ही टिक किया हुआ, ठीक है। उसके बाद सेलेक्ट your country, आपका कंट्री कौन सा है इसमें सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए हम अपना कंट्री सेलेक्ट कर लेते हैं। तो चलिए मेरा कंट्री पहले से इंडिया सेलेक्ट है, अगर आपका इंडिया सेलेक्ट नहीं रहेगा तो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए मेरा इंडिया सेलेक्ट है तो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे आपको व्हाट्स योर फ़ोन नंबर, आपको अपना फ़ोन नंबर जिस नंबर से आप वेरीफाई कराना चाहते हैं YouTube Channel को, उस नंबर को आपको यहाँ पे फिलअप फिल कर देना है। तो चलिए अपना नंबर हम फिल कर देते हैं। अपना नंबर फिल करने के बाद अब आपको नीचे में एक ऑप्शन दिख रहा होगा गेट कोड। गेट कोड पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम गेट कोड पे क्लिक करते हैं। जैसे ही गेट कोड पे क्लिक करेंगे आपका इस तरह का एक इंटरफेस आएगा, एक ओटीपी आपके फ़ोन में भेजा जाएगा। चलिए मेरा ओटीपी आ चुका है, हम ओटीपी पहले चेक करते हैं मेरा ओटीपी क्या है, उसके बाद यहाँ फिल करते हैं। दोस्तों आपके मोबाइल नंबर जिस नंबर दिए हैं उसी नंबर पर एक मैसेज आएगा, ओटीपी आएगा, उस नंबर को वहाँ से मैसेज से ओटीपी को निकाल के आपको यहाँ फिलअप करना। फिलअप करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा सबमिट का, सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपका फ़ोन नंबर वेरीफाइड सेकेंड वाला इनेबल आपका हो चुका है। यहाँ पे आपका लिखा हुआ भी आ गया phone number verified, congratulation you your phone number is now verified. अब आपका फ़ोन नंबर वेरीफाइड हो चुका है। अब आपको बैक चले जाना है। बैक आने के बाद अब आपको यहाँ पे मिनिमाइज ऑप्शन करना है, मिनिमाइज वाला ऊपर से फिर क्रोम ब्राउजर आपको खोल लेना है। क्रोम ब्राउजर खोलने के बाद अभी यहाँ का यहाँ पे आपका नहीं दिखा रहा इनेबल हुआ कि नहीं हुआ। जब आप इसको फिर से बैक करेंगे, थोड़ा सा बैक करने के बाद फिर से आपको यहीं पे सेटिंग में जाना है, रिफ्रेश करेंगे, सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको फिर से वही चैनल वाला ऑप्शन पे जाना है। चैनल वाला ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ फीचर एलिजिबिलिटी इस पर जाना है। जैसे इस पर जाएंगे तो देखेंगे दूसरा वाला फीचर इनेबल आपको मिलेगा। उसी तरह आपको तीसरा वाला इनेबल कैसे करना है तो तीसरा वाला इनेबल भी करना सीख लेते हैं। तीसरा वाला इनेबल करने के लिए आपको पहले तीसरा वाला पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक्सेस फीचर्स ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करके हमको तीसरा वाला वेरीफाई करना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करके अपना तीसरा वाला भी वेरीफाई कर लेते हैं। जैसे ही तीसरा वाला पे क्लिक करेंगे, अब आपका यहाँ पे तीन ऑप्शन दिखेगा। आप वीडियो के द्वारा वेरिफिकेशन करना चाहते हैं या वैलिड आईडी के द्वारा या बिल्ड चैनल हिस्ट्री के द्वारा। अगर आप वीडियो आईडी के द्वारा नहीं करना चाहते हैं, हिस्ट्री के द्वारा करवाना चाहते हैं चैनल के द्वारा तीसरा वाला, तो आपका टू मंथ लगेगा, दो महीना के अंदर आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, अपने आप ये चैनल वेरिफिकेशन हो जाएगा तीसरा वाला। वीडियो वेरिफिकेशन करने के लिए आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन चूज़ करना है, यूज़ वीडियो वेरिफिकेशन चूज़ करके आपको नेक्स्ट वाला पे ऑप्शन पे क्लिक करना। तो चलिए हम नेक्स्ट पे ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा get email to start verification on your phone. आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा गेट ईमेल, तो आपको इस पर क्लिक कर देना गेट ईमेल। जैसे आप गेट ईमेल पे क्लिक करेंगे आपका और एक पॉपअप ऑप्शन दिखेगा डन, डन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप डन पर क्लिक करेंगे अब आपको अपना जीमेल अकाउंट open कर लेना, वहां पर आपका एक कोड गया, वहीं से आपका वेरिफिकेशन होगा। तो चलिए इसको आप मिनिमाइज करके बीच से काट दीजिए। काटने के बाद आप अपना जीमेल आईडी खोल लीजिए। चलिए हम अपना जीमेल आईडी खोल लेते हैं। जीमेल आईडी जैसे ही आप खोलेंगे आपको एक जीमेल आया हुआ नज़र आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे नीचे की तरफ, तो यहाँ पे आपको दिखेगा स्टार्ट वेरिफिकेशन, तो आपको इस पर क्लिक करके ही वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है। तो चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं स्टार्ट वेरिफिकेशन पर। तो चलिए हम क्लिक कर दिए स्टार्ट वेरिफिकेशन पर, तो थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपका इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको नीचे में एक छोटा सा बॉक्स दिखेगा, इसे चेक मार्क कर देना, टिक लगा देना। उसके बाद I agree पर क्लिक कर देना। I agree पर जैसे क्लिक करेंगे दूसरा इस तरह का इंटरफेस आएगा। फिर यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद अब आप इस वेरिफिकेशन को कंप्लीट करने के लिए आपका फेस मांगेगा। फेस थोड़ा थर्टी सेकंड का वीडियोस मांगता है। जिस जिस तरफ डॉट जाएगा उस उस तरफ थोड़ा थोड़ा मूव करना आपका अपना फेस को, तो आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। वेरिफिकेशन होने के बाद आपका इस तरह का एक इंटरफेस आएगा। इसका मतलब आपका वेरिफिकेशन रिव्यू में जा चुका है। अब रिव्यू में जाने के बाद आप आपको बैक करना है। बैक आने के बाद अगर ये कंप्लीट सक्सेसफुल हो जाता है, आपका वीडियो वेरिफिकेशन वो एक्सेप्ट कर लेता है, तो आपका जीमेल में मैसेज आ जाएगा कि अब आपका वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। तो इसको करने की जरूरत नहीं। इसमें वेरिफिकेशन कंप्लीट होने में 24 घंटा का समय लगता है। 24 घंटे बाद आप ईमेल चेक कर लीजिएगा आपका मैसेज आया कि नहीं। अगर नहीं एक्सेप्ट करेगा तो वहाँ लिखा हुआ आ जाएगा आपका वीडियो वेरिफिकेशन एक्सेप्ट नहीं किया गया है, फिर से आप अप्लाई कीजिए। फिर से आपको करना होगा, अगर हो गया होगा तो यस लिखा हुआ आएगा, वहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, तो उसके बाद फिर से आपको मिनिमाइज करना। मिनिमाइज करने के बाद फिर से आपको क्रोम ब्राउज़र में चले आना। क्रोम ब्राउज़र में जाएंगे तो भी आपको यहाँ पर नहीं दिखाएगा तीसरा वाला रिव्यू में गया कि नहीं गया। तो उसी तरह आपको फिर से क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद फिर से आपको सेटिंग में जाना है, रिफ्रेश करके। सेटिंग में जाने के बाद फिर से आपको चैनल में जाना है। चैनल में जाने के बाद उसी तरह जिस तरह किए थे पहले फीचर एलिजिबिलिटी में जाना है। फिर उसके बाद तीसरा वाला ऑप्शन में आप देखेंगे क्या कंडीशन है इसका। तीसरा वाला हम जब क्लिक करेंगे तो नीचे आएगा अभी यहाँ ये इसमें चले गया एक्सेस इसमें। अब 24 घंटे के बाद आप अब इसमें देखिएगा आपका एक्सेप्ट किया गया या नहीं। तो हमारा फीचर एलिजिबिलिटी तीनों कंडीशन तीनों कंप्लीट हुआ। अब थोड़ा सा सेटिंग और रह गया, उसको भी आप जान लीजिए, आपको बहुत फ़ायदे होगी। अपलोड डिफॉल्ट्स में नीचे में सेकंड थर्ड नंबर में आपको अपलोड डिफॉल्ट्स मिलेगा, इसमें क्लिक करना है। यहाँ पे आपको नीचे में दिख रहा होगा टाइटल। टाइटल अपने वीडियो का टाइटल अभी इसमें मत डालिए, आप किस टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं, हमेशा हिंदी और इंग्लिश में टाइटल लिखते हैं, इसलिए आपको इसमें टाइटल और डिस्क्रिप्शन नहीं लिखना है, इसको छोड़ देना है। बस यहाँ पर आपको टैग टैग भी नहीं, जब वीडियोस अपलोड करेंगे तब वहाँ पे करना। फिर उसके बगल में आपको थोड़ा सा एडवांस सेटिंग दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे पहला वाला दिख रहा होगा लाइसेंस, स्टैंडर्ड YouTube लाइसेंस, इसको ऐसे ही रहने देना, छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर कैटेगरी, ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। लाइसेंस के बगल में आपको कैटेगरी मिलेगा, आप किस कैटेगरी पर आपका चैनल है, टेक चैनल है, ब्लॉग चैनल है, कुकिंग चैनल है, तो आपको यहाँ पे नन कैटेगरी लिखा, कैटेगरी में आपको क्लिक करना है, आपको चूज़ करना है। मेरा टेक्निकल चैनल है तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी हम चूज़ करते हैं। आपका जो भी रहेगा, ब्लॉग रहेगा, पीपुल एंड ब्लॉग कीजिएगा, तो मेरा टेक्नोलॉजी टेक्निकल चैनल है तो साइंस एंड ब्लॉग हम चूज़ करते हैं। चूज़ करने के बाद अब आपका यहाँ पे आता है वीडियो लैंग्वेज, आप किस लैंग्वेज में वीडियो बनाते हैं, हिंदी इंग्लिश आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, अभी हम नहीं कर रहे हैं, आपको सेलेक्ट कर लेना है हिंदी। जिस चलिए हम भी सेलेक्ट कर लेते हैं, इसमें हिंदी लैंग्वेज में हम वीडियोस बनाते हैं तो अपना इसमें हम सेलेक्ट कर लेते हैं हिंदी। तो चलिए हम अपना हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लिए हैं, बस यहाँ का काम कंप्लीट हुआ। और अब आ गया आपका कमेंट का ऑप्शन, पहला में है अलो ऑल कमेंट्स, तो हम सारा कमेंट चाहते हैं, जो भी कमेंट करें मुझे सारा कमेंट मिले, इसलिए हम अलो ऑल कमेंट्स में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ तक होने के बाद अब आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा सेव का ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको सेव कर देना है। नीचे सेव करने के बाद सेव हो गया। अब आपको पूरी तरह से इसको पब जितना भी जहाँ चीज़ भी सेटिंग की है सारा चीज़ आपका फिक्स हो जाए, जैसे सेट किए हैं उसी तरह सेट हो जाए। तो यहाँ आपको एक पब्लिश का ऑप्शन दिख रहा होगा, जूम कर देते हैं थोड़ा, पब्लिश का ऑप्शन दिख रहा होगा, इस पर आपको एक बार क्लिक कर देना। तो चलिए हम क्लिक कर देते हैं। तो चलिए अब हमारा सारा सेटिंग्स कंप्लीट हुआ। अब आप वीडियोस अपलोड आराम से कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको, और कोई सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है। सारा सेटिंग मैंने इस वीडियो में बता दिया। बस अब आपको अच्छे अच्छे कंटेंट बनाने हैं और YouTube पर अपलोड करने हैं। जैसे ही आपका 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटा का वॉच टाइम एक साल के अंदर यानी 12 महीने के अंदर पूरा होता है, आज अगर आप वीडियोस अपलोड करते हैं, आज से लेकर 12 महीने के अंदर अगर आपका 1000 सब्सक्राइबर और 4000 घंटे का वॉच टाइम कंप्लीट होता है, तब आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, पैसे कमाने के लिए। मोनेटाइजेशन होने के बाद तब आप earning कर सकते हैं। यहाँ पे आपको मोनेटाइजेशन का एक सेक्शन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करके देख सकते हैं कि कितना मेरा सब्सक्राइबर कंप्लीट हुआ और कितना वॉच टाइम कंप्लीट हुआ है। यहाँ पे आपको मोनेटाइजेशन का एक लोगो दिख रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो अब आपको एक नया इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पे आपका दिखा देगा कितना सब्सक्राइबर है, कितना वॉच टाइम कंप्लीट हुआ। मेरा तो अभी नया चैनल open किया हूँ, तो यहाँ सारा चीज़ जीरो जीरो है। जब आपका हो जाएगा धीरे धीरे तो आपको यहाँ पे दिखाते रहेगा कितना कितना कंप्लीट हुआ है। तो हमारा YouTube चैनल बनाने का फुल प्रोसेस कम।